इसमें कहीं बनेगा।
हाय फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं poultry management and poultry की जानकारी चैनल और मैं हूँ आपका दोस्त AJAY THAKUR। दोस्तों, पोल्ट्री फीड के बढ़े हुए रेट को ध्यान में रखते हुए आज मैं आपके लिए एक खास वीडियो लेकर आया हूँ। आ, हमने देखा है कि लगभग पोल्ट्री का रेट पैंतीस छत्तीस रुपये के समथिंग में रेट बढ़ता जा रहा है और किसान भाइयों से पोल्ट्री फार्मर को छोड़ के, किसान भाइयों को छोड़ के प्रत्येक आदमी पैसा कमा रहा है, चाहे वो दाने वाला हो, चाहे वो चूजे वाला हो, चाहे वो काटने वाला हो, बेचने वाला हो, चाहे मेडिसिन वाला हो, हर व्यक्ति पोल्ट्री फार्मर से पैसा कमा रहा है और पोल्ट्री फार्मर घाटे में जा रहा है। दोस्तों, अभी तक का इतिहास रख रहा है कि जितने भी सक्सेस पोल्ट्री फार्मर रहे उनने अपना खुद का दाना बनाया है, उनकी पोल्ट्रियाँ सक्सेस हुई है और जिनने दूसरे से दाना लेकर खिलाया है, मार्केट से दाना लिया है, उनके फार्म या तो बंद हो चुके हैं या बर्बाद हो चुके हैं। तो इसीलिए दोस्तों हमने विशेष जोर दिया और लोगों की मांग के ऊपर दाने पे विशेष वीडियो बनाया है। ये आप देख सकते हैं कि मेरे सामने ये ग्लैंडर मशीन है दोस्तों। ये बहुत ही बढ़िया और बहुत ही आधुनिक मशीन है। इसकी कैपेसिटी कैपेसिटी जो है कल्पना से परे है। एक घंटे में दोस्तों ये 20 कुंटल दो टन से ज़्यादा दाना बनाती है और आधे घंटे में दस कुंटल दाना ये बनाती है। और इसके बाद में इससे एक हज़ार के पोल्ट्री फार्मर से लेके तो पचास हज़ार तक के पोल्ट्री फार्मरों का फार्मिंग के लिए आप दाना इससे बना सकते हैं। एक दिन में सौ कुंटल से भी अधिक दाना आप इससे बना सकते हैं और इसको चलाना बहुत ही आसान है दोस्तों। एक ही लेबर दाना बना देती है, इसमें मिक्सर की आवश्यकता नहीं है। इसका जो हमने यहाँ पे जो ये दिया है, ये देखिए,
बस खुला खुला।
खोलिए इसको।
कौन?
ये जो हमने छः इंच का इसका ये दिया है स्पेस, इसमें ये हैमर दिए हैं, काटने का सिस्टम है इसमें दोस्तों, ये घूमता है तो इतना ज़बरदस्त मिक्सिंग ये कर देता है कि कोई सा भी आ, मिक्सर इतनी मिक्सिंग नहीं कर सकता है जो कि आपका मिक्स करके ये निकालेगा। साथ में दोस्तों ये जाली दी है तीन प्रकार की, प्री स्टार्टर, स्टार्टर और फिनिशर। यहाँ से आप जाली बदल सकते हैं, ये जो भी दाना आपको लगाना है आ, वो जाली आप लगा सकते हैं। ये तीन प्रकार की जाली दी है और इसकी कैपेसिटी एक घंटे में बीस कुंटल फीड बनाने की है। आ, रहने दीजिए, उसे हटा दीजिए। जो आपको मान लीजिए प्री स्टार्टर दाना बनाना है तो उसकी जाली अलग है, स्टार्टर बनाना है उसकी जाली अलग है और फिनिशर बनाना है उसकी जाली अलग है। यहाँ से आपको इसमें मटेरियल डालना है ऊपर से दोस्तों। ये जो सिस्टम दिया है यहाँ से इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप बारीक करना है तो कम चलाइए और अगर मोटा पीसना है तो तेज़ चलाइए। इसके बाद में इधर दोस्तों यहाँ पे मोटर लगना है, ये देखिए यहाँ पे आपको एक मोटर कसना है और यहाँ पे एक कुली लगेगी चार नंबर और मोटर में लगाना है दस नंबर, जिससे कि इसके आरपीएम डबल हो जाएँगे, तीन हज़ार आरपीएम का हो जाएगा और इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। साथ में इसे दोस्तों जनरेटर से भी हम चला सकते हैं, इंजन से भी चला सकते हैं और ट्रैक्टर से भी इसका सिस्टम हो जाता है। दोस्तों इस मशीन का वजन लगभग लगभग एक सौ बीस तीस किलो के आसपास में है और बहुत ही बढ़िया और आधुनिक मशीन है। छोटे पोल्ट्री फार्मर से लेके बड़े पोल्ट्री फार्मर सभी इसका उपयोग कर सकते हैं।
विजय भाई ढक्कन बंद कीजिए। ये दोस्तों भोपाल मध्य प्रदेश में अवेलेबल है हमारे पास। इसकी मैन्युफैक्चरिंग हम ही लोग करते हैं, ये देश में और कहीं उपलब्ध नहीं है। हमारे पास में शिकायत आ रही थी कि सर गैलेंडर जो होते हैं उनमें फीड की क्षमता नहीं होती है, एक घंटे में एक दो कुंटल फीड बनाते हैं। तो जो ग्लैंडर मैं खुद यूज़ करता हूँ अपने फार्म पे, वो ग्लैंडर आपको बता रहा हूँ। इसके बाद में दोस्तों एक और ख़ास बात यह है कि अपना खुद का फीड बनाने में एक हज़ार पाँच सौ रुपये से लेके तो एक हज़ार रुपये प्रति कुंटल का अंतर मार्केट से आता है। मान लीजिए कि आपका पाँच हज़ार का फार्म है और आप डेढ़ सौ कुंटल यानी पंद्रह टन दाना भी खिलाते हैं और तो पाँच सौ रुपये का अंतर भी आता है तो पिछहत्तर अस्सी हज़ार का अंतर होता है। और अगर घर बनाने में एक हज़ार रुपये तक का अंतर लोगों के पास में आ रहा है, एक आठ सौ से लेके एक हज़ार तक, तो एक से डेढ़ लाख रुपए का आपको एक ही फ्लोक में आ, इसका फ़ायदा मिलने वाला है। साथियों, पोल्ट्री में दस बीस हज़ार की कोई वैल्यू नहीं होती है। अपना खुद का फीड बनाएं और उससे पोल्ट्री करें, क्योंकि अभी तक का इतिहास रहा है कि जितने भी सक्सेस पोल्ट्री फार्मर हुए हैं, जिनने अपना खुद का दाना बनाया उनके पोल्ट्री सक्सेस हुई है और उनने लाखों करोड़ों कमाए हैं। और जिनने दूसरे से फीड खरीदा है और दूसरे का फीड लिया है, उनके पोल्ट्री फार्म या तो बंद हो चुके हैं या वो लोग बर्बाद हो चुके हैं। सिर्फ उन्हें कमा के फीड वालों को देना होता है। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करके हमें बताएं। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।